तो नमस्कार साथियों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का। आज मैं आपको Spice Money के जरिए IRCTC के एजेंट आईडी से टिकट बुक करना लाइव आपको दिखाने वाला हूं। पहले क्या था कि जैसे अगर आप पुराने Spice Money के एजेंट हैं, आप IRCTC पुराने कुछ टाइम से यूज कर रहे थे आई Spice Money का, तो उसमें एक ऑप्शन जो है तो जो टिकट बुक करने का ऑप्शन होता था वो Spice Money के जो एईपीएस वाला पोर्टल होता है, B to B Spice Money portal वाला, तो वहीं पे वो ऑप्शन था टिकट बुक करने का। लेकिन अब अगर आप वहां पे जाके टिकट बुक करते हैं तो वहां पे वो ऑप्शन नहीं आता, आपको डायरेक्ट एक एक्सटर्नल वेबसाइट पे रिडायरेक्ट कर दिया जाता है जो कि Travel Union के नाम से है। और अगर आप मोबाइल पे भी इसका यूज करते हैं, मोबाइल से अगर आप फिलअप करना चाहते हैं तो वहां पे भी Travel Union एक ऐप प्ले स्टोर से आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा। उसमें क्या है कि केवल और केवल ट्रेवल सर्विसेज और ये जो ट्रेवल सर्विसेज के रिगार्डिंग ही सारी उसमें जो है तो जानकारी दी गई है। तो सबसे पहले आपको क्या है कि अगर आप लैपटॉप से कर रहे हो तो आपको वेब पोर्टल का यूज करना पड़ेगा, वेब जो Travel Union का पोर्टल है। और अगर मोबाइल से कर रहे हो तो आपको जो Travel Union ऐप है उसका यूज करना पड़ेगा। लेकिन दोनों की जो प्रोसेस है, दोनों का इंटरफेस है एकदम सेम है, कोई भी डिफरेंस नहीं है। तो मैं अभी आपको बुक करके दिखाने वाला हूँ कि कैसे आपको बुक करना है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे सर्च करना होगा Travel Union. इसको सर्च करने पर सबसे ऊपर आपको ऑप्शन ये दिख जाता है वेब Travel Union, तो यहाँ पे हमें क्लिक कर देना होगा। तो यहाँ पे Travel Union का कुछ इंटरफेस इस तरह का दिखाई देता है, जिसमें आप देख सकते हैं कि इतनी सर्विसेज इसमें चार सर्विसेज प्रोवाइड करी गई हैं। ट्रेन सर्विस दी गई है, फ्लाइट सर्विस दी गई, होटल सर्विस और बस सर्विस। तो ये काफी एक तरह का सिंपलेटिक तरीके से यहाँ पे दिया गया है, कोई इसमें ताम झाम नहीं दिख रहा है। तो अगर आपको ट्रेन, जैसे मैं आपको भी ट्रेन बुक करके दिखा रहा हूँ क्योंकि ज्यादातर लोग जो है तो वो ट्रेन बुकिंग ही करते हैं। तो जैसे इस यहाँ से हम अपना जो है तो स्टेशन सिलेक्ट कर लेंगे कि कहाँ से हमारा बोर्डिंग स्टेशन है और यहाँ पे ये जो टू लिखा हुआ है कहाँ तक जाना है। इसके बाद यहाँ पे आप कैलेंडर पे क्लिक करके और डेट सिलेक्ट कर लेंगे कि किस डेट को जाना है। मान लीजिए अप्रैल का यहाँ पे दिया है, आपको मई या जून में जाना है, तो यहाँ पे ये एक आइकन दिया हुआ है नेक्स्ट मंथ का, तो यहाँ पे आप क्लिक कर दोगे आपको नेक्स्ट नेक्स्ट ऐसे मंथ दिखते जाएंगे। ठीक, तो अगर आपको अप्रैल का ही बुक करना है तो यहाँ से आप डेट सिलेक्ट कर लेंगे जिस भी डेट को आपको जर्नी करनी है। और डेट सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च ट्रेन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सर्च ट्रेन में क्लिक करते हो आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस, मतलब जो भी ट्रेन है, नाम, उनका नंबर और टाइम, किस टाइम को जाएंगी और उनका क्लास वगैरह सारी डिटेल्स यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगी जितनी भी ट्रेनें उस रूट में चलती हों। तो आपको यहाँ से ट्रेन सिलेक्ट कर लेनी है कि किस ट्रेन में आपको जाना है और अवेलेबिलिटी आपको यहाँ से पता चलेगी। जैसे ये टू इयर्स है तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे इन पर तो अवेलेबिलिटी आपको यहाँ पे पता लग जाएगी कितनी सीटें खाली है कितनी नहीं खाली है। R L W L fifty two W L thirty five, इनका मतलब है कि इनमें सीट अलाउ नहीं है। आप अगर बुक करते हैं तो वो वेटिंग का आपको टिकट मिलेगा। तो यहाँ से जिस भी ट्रेन में आपको यात्रा करनी है वो आप सिलेक्ट कर लेंगे।
जैसे ही क्लास और जर्नी डेट हम सिलेक्ट कर लेते हैं, यहाँ पे बुक का ऑप्शन आ जाता है, बुक में क्लिक करेंगे, यहाँ पे इसको हम कंफर्म कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको एक मोबाइल फिल करना होगा, मोबाइल नंबर, जो कि मोबाइल नंबर एक्टिव होना चाहिए, because इसमें अगर आप ट्रेन कैंसिल करते हो तो ओटीपी इसी मोबाइल नंबर पे ही जाएगी और इसमें जो रिफंड होता है वो ओटीपी बेस्ड होता है। अगर आप ओटीपी नहीं दे पाते हो आपको रिफंड नहीं मिलेगा। इसके बाद यहाँ पे कोई सा भी ईमेल एड्रेस आप डाल देंगे, वहाँ पे टिकट का जो पीडीएफ होता है वो ऑटोमेटिक चला जाता है। इसके बाद एड्रेस, यहाँ पे अपना एड्रेस आप फिल कर देंगे। पैसेंजर यहाँ पे मैक्सिमम छह पैसेंजर आप ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे नाम हो जाएगा, यहाँ पे एज हो जाएगी, यहाँ पे जेंडर हो जाएगा, मेल है फीमेल है। इसके बाद जो ऐड इन्फेंट का ऑप्शन यहाँ पे दिख रहा है तो वो पाँच साल से जो छोटे बच्चे आपके साथ में होते हैं, केवल यहाँ पे आप नाम वगैरह फिल कर देंगे, एज वगैरह फिल कर देंगे, मतलब चार तीन दो, केवल इतना ही इसमें ऑप्शन होता है, मेल फीमेल सेलेक्ट कर देंगे। इसके बाद आप कहाँ पे जा रहे हो वहाँ का पिन कोड यहाँ पे आप इंटर कर देंगे। इसके बाद जैसे ही पिन कोड डाल के यहाँ पे क्लिक करते हो तो स्टेट और सिटी अपने आप ही आ जाएगा। इसके बाद आपको केवल पोस्ट ऑफिस सेलेक्ट करना होगा। एड्रेस में आप यहाँ पे अपना विलेज या सिटी का नाम दे सकते हैं। इसके बाद इधर हम आ जाते हैं राइट साइड में, तो यहाँ पे आपको केवल I agree to terms and conditions click करना है और यहाँ पे इसको एक्सेप्ट करने के बाद गेट फेयर पे क्लिक करना है।
तो जैसे ही आप गेट फेयर में क्लिक करते हो आपके पास यहाँ पे ऑथेंटिकेशन के दो मोड्स दिए जाते हैं। जैसे आपने अगर IRCTC की आईडी लेते समय ओटीपी बेस्ड आपने ली थी तो यहाँ पे कंटिन्यू बाय ओटीपी में ऑलरेडी बाय डिफॉल्ट ये सिलेक्ट रहेगा, ठीक है। यहाँ पे आपको केवल एक बार प्रेस कर देना है। और अगर आपने डोंगल से लिया था तो आपको ये इंश्योर करना है कि आपके लैपटॉप या डेस्कटॉप में डोंगल जो इंस्टॉल्ड होना चाहिए। तो यहाँ पे आप कंटिन्यू बाय डोंगल करेंगे। यहाँ पे जैसे मेरा ओटीपी बेस्ड है तो यहाँ पे मैं कंटिन्यू कर दूंगा इसको। तो जैसे मैं कंटिन्यू करूंगा यहाँ पे मेरे ये प्रोसीड टू पे का ऑप्शन आ जाएगा और ये सारी जानकारी आपको एक बार मिला लेनी है कि जो नेम वगैरह है वो सही होना चाहिए पैसेंजर का, ईमेल एड्रेस वगैरह, मोबाइल नंबर, सारी चीज़ें आप मिला लेने के बाद मोबाइल नंबर आप ज़रूर मिला लेंगे, क्योंकि अगर आप कैंसिल करते हो तो आप बिना ओटीपी के रिफंड नहीं ले सकते। इसमें रिफंड जो होता है वो ओटीपी बेस्ड ही होता है। इसके बाद यहाँ पे आप प्रोसीड टू पे पे क्लिक कर देंगे। प्रोसीड टू पे पे जैसे ही आप क्लिक करते हो ना, एक नया जो टैब होता है वो ओपन हो जाता है। ये IRCTC का ऑथेंटिकेशन टैब होता है। तो यहाँ पे आपकी यूजर आईडी ऑटोमेटिक सेलेक्ट रहेगी और जो पासवर्ड होगा वो पासवर्ड आपने जो बनाया था IRCTC ID activate करते समय, तो वो पासवर्ड आप यहाँ पे फिल करेंगे। इसके बाद जो ये ओटीपी आपके मोबाइल और रजिस्टर्ड मेल आईडी में आपको सेंड कर दी जाती है, तो वहां पे आप ओटीपी देख लेंगे और ओटीपी यहाँ पे फिल कर देंगे। जैसे ही आप ओटीपी फिल करते हैं और इसको टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करने के बाद सबमिट पे क्लिक करते हैं तो आपकी जो बुकिंग है वो डन हो जाती है और कुछ इस प्रकार की टिकट आपको प्राप्त हो जाती है। जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक करते हैं आपकी जो इस तरह का टिकट आपको देखने को मिल जाती है, आप जो बुकिंग है वो कंफर्म हो जाती है।